सिवान जिला के मैरवा थाना क्षेत्र के बैकुंठ छापर गांव में धारदार हथियार से हमला करने वाले दो नामजद अभियुक्त को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। शुक्रवार की देर रात पुलिस ने अभियुक्तों के घर छापेमारी किया था। गिरफ्तार अभियुक्त लक्ष्मण कुशवाहा और अनिल कुशवाहा बताया जाता है। दोनों रिश्ते में पिता पुत्र लगते हैं। बताते चले कि 13 अक्टूबर को दो पक्षों में पेड़ काटने को लेकर हुए विवाद में धारदार हथियार से हमला एक पक्ष ने दूसरे पक्ष पर हमला कर दिया था, जिससे एक युवक का दायां हाथ का नस कटने से खून से लथपथ हो गया था। इस मामले में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए तीन नामजद अभियुक्तों में से दो अभियुक्तों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। तो आपको एक बार फिर से बताते चले कि सिवान जिला के मैरवा थाना क्षेत्र के बैकुंठ छापर गांव में धारदार हथियार से हमला करने वाले दो नामजद अभियुक्त को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। शुक्रवार की देर रात पुलिस ने अभियुक्तों के घर छापेमारी किया था। गिरफ्तार अभियुक्त लक्ष्मण कुशवाहा और अनिल कुशवाहा बताया जाता है। दोनों रिश्ते में पिता पुत्र लगते हैं। बताते चले कि 13 अक्टूबर को दो पक्षों में पेड़ काटने को लेकर हुए विवाद में धारदार हथियार से हमला एक पक्ष ने दूसरे पक्ष पर हमला कर दिया था, जिससे एक युवक का दायां हाथ का नस कटने से खून से लथपथ हो गया था। इस मामले में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए तीन नामजद अभियुक्तों में से दो अभियुक्तों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है।